Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddoo gopal जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। ये देखिए, मैंने यहाँ पे काइट वाली ड्रेस बनाई है makar Sankranti के लिए और ये है हमारे छोटे से कान्हा जी। ये डेढ़ इंच के कान्हा जी हैं, बहुत ही छोटे हैं और ये ड्रेस इनके ऊपर बहुत अच्छे से फिट आती है। तो मैंने वीडियो के एंड में पहना के दिखाया है और यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये इस तरह से यहाँ पे इन्हें आएगी, ऐसे करके हम इसे पहना लेंगे। पहनाने में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। चोली अलग से मैंने बनाई है और ये पूरी ड्रेस हमारी अलग से है। यहाँ पे मैंने डोरी लगाई हुई है, ये देखें, यहाँ अंदर से हम इस तरह से इनकी डोरी को बांध देंगे। अंदर की साइड से ही हमें बांध देना है जिससे हमारा ऊपर फिनिशिंग रहे। तो ये देखिए, मैंने अंदर की साइड से डोरी को इस तरह से करके बांध दिया यहाँ पे ऐसे। और ये देखिए ड्रेस कितने अच्छे से इन्हें फिट आ गई है। मैंने आपको यहाँ पे पहना के दिखा दिया और आप देखें बहुत ही खूबसूरत लग रही है। तो ये हमारी आज की वीडियो, आप वीडियो पूरी देखिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके पहले मैंने क्रोशिया की हेल्प से बताया है बनाना ये ड्रेस, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिसमें आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मुझे वहाँ पे फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla फिफ्टी, फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं हमने ये ड्रेस कान्हा जी के लिए कैसे बनाई है। अब देखिए फ्रेंड्स, ड्रेस बनाने के लिए हमने यहाँ पे ये दो कलर में ऊन लिया है, ये मरून और येलो कलर में है। सबसे पहले हम ये मरून वाले कलर से फंदा डालेंगे। किस तरह से हमें फंदा डालना है, मैंने यहाँ पे सिलाई दस नंबर की ली हुई है। ये देखें, ये मेरे गले वाली सिलाई है, मेरी नॉर्मल सिलाई खाली नहीं थी तो मैंने यही ले ली। ये देखें, ये इस तरह से एक फंदा हो गया, ये दो फंदा, ये हमारा तीन फंदा, ये चार फंदा, ये पांच फंदा, छः, सात और आठ। यहाँ पे मैंने आठ फंदा डाला और हम इन आठ फंदे को बुनेंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमें उल्टा उल्टा बुन देना है इसे। ये इस तरह से हम बुनेंगे उल्टा उल्टा इसे। ये देखें, ये ऐसे करके हमें बुनना है इसे, उल्टा उल्टा बुनेंगे हम सभी फंदों को। ये इस तरह से हमने एक सिलाई उल्टी उल्टी बुनी। अब इधर से भी हम देखें उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये एकदम सिंपल और आसान तरीके से आप बना लेंगे ये ड्रेस। ये देखिए, ये हमने उल्टा उल्टा इधर से भी बुन दिया। अब यहाँ से हम फंदों को घटाना स्टार्ट करेंगे। देखिए, हमें यहाँ पे दोनों साइड से फंदे घटाने हैं। इधर से देखिए, हमने दो फंदा एक में लेके बुन दिया। बीच के सभी फंदों को हम इस तरह से उल्टा उल्टा बुनेंगे। ये देखें, ये ऐसे करके, और लास्ट में हमें दो फंदा फिर से इकट्ठा बुन देना है। तो ये देखिए, लास्ट और फर्स्ट हम दो फंदा एक साथ बुनेंगे। अब इसके बाद वाली सिलाई हमारी प्लेन रहेगी। ये देखें, कोई फंदे हमें घटाने नहीं है। यहाँ पे सभी फंदों को हम इस तरह से उल्टा उल्टा बुन देंगे। ये हमने बुन दिया, फिर हमने इधर से ये देखें यहाँ से फिर हम घटाएंगे फंदे को। ये दो फंदा हमने एक साथ बुन लिया, बचे हुए बीच वाले फंदे को हम इस तरह से बुनेंगे और लास्ट में देखें फिर से दो फंदा हमने एक साथ बुन लिया। ये इस तरह से हमारा कम हो रहा है फंदा। ये देखें यहाँ पे हमारे पास टोटल चार फंदा रह गया है। हम फिर से इस तरह से इसे बुनेंगे, ये ऐसे करके। अब देखिए यहाँ पे हमें तीन फंदा चाहिए, बट ये मेरे पास चार फंदा है। तो अब मैं यहाँ पे सेंटर से दो फंदा एक में बुन लूंगी, तो ये हमारा यहाँ पे फंदा कम हो जाएगा। ये देखें ये इस तरह से मैंने बीच के दो फंदे को एक साथ बुन दिया और उसके बाद इसे बुन लिया। ये देखें ये इस तरह से हमारा हो गया है। ये हमारी जो पतंग होती है उसके नीचे वाला हिस्सा रेडी है। अब हम यहाँ ऊपर दूसरा कलर लगाएंगे। तो ये मैंने अब येलो कलर लगा लेना है। तीन फंदे से ही हम अपना दूसरा कलर लगाना स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे ये इस तरह से हमें दूसरा कलर लगा लेना है। ये ऐसे करके हमने इसे बुन दिया और बुनने के बाद फिर हमने दूसरा फंदा बुना और यहाँ से देखें इन दोनों को हम इस तरह से फंसा लेंगे, क्योंकि हमें अपना मरून वाला ऊन भी अब कट कर लेना है। तो इसे भी हम यहाँ पे टाइट करके ऐसे फंसाएंगे। ये हमारी उल्टी साइड रहेगी। ये हमने बुन दिया। अब देखिए यहाँ से हमें फंदे को अपने बढ़ाना है। किस तरह से बढ़ाएंगे, पहला फंदा हमने ये देखिए इस तरह से बुना, उल्टा दूसरे फंदे पे हम अपने नेट डाल देंगे। देखिए इस तरह से। फिर हमने इसे इधर किया, तीसरे फंदे पे भी हम नेट डाल देंगे। ये इस तरह से हमारा हो गया। यहाँ से ये जो हमारा ऊन आ रहा है एक्स्ट्रा वाला, इसे हम कट कर देते हैं। ये हमने कट कर लिया, यहाँ से इसे भी कट कर देते हैं। अब सिर्फ हमारा येलो कलर से ही ये बुना जाएगा। ये देखिए पीछे वाली सिलाई में हमें कुछ नहीं करना है, पीछे वाली सिलाई हमारी प्लेन रहेगी। ये देखें ये इस तरह से पीछे हमें उल्टा उल्टा बुन देना है सभी फंदों को। ये ऐसे करके उल्टा उल्टा बुन देंगे। अब देखिए फिर सीधी साइड आ गए हैं। यहाँ पे हमने पहली बार एक फंदा बुन के नेट बना लिया था, अब दूसरी बार हम दो फंदा बुन के नेट बनाएंगे। देखें एक और दो, दो फंदा हमने बुना, तीसरे फंदे पे हम नेट बनाएंगे और चौथे फंदे पे भी हम नेट बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से बना लिया हमने। और फिर हम इसे ऐसे सीधा करेंगे और पांचवें फंदे को इस तरह से उल्टा बुन देंगे। अब फिर यहाँ पे हमें क्या करना है, इन सभी फंदों को इस तरह से बुन लेना है। ये देखें इन सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुन देंगे।
कुछ इस तरह से बुन दिया हमने। अब देखिए हम फिर सीधी साइड आ गए हैं, फिर हमें यहाँ पे नेट बनानी है। तो हमने यहाँ पे पहले फंदे को उल्टा बुना, दूसरे फंदे को उल्टा बुना। अब इस बार हम तीन फंदा बुन के फिर अपनी नेट बनाएंगे। ऐसे ही ऐसे जैसे जैसे हमारी सीधी सिलाई बढ़ती आएगी वैसे वैसे हमारा एक एक फंदा बढ़ता आएगा। पीछे वाला तो हमें प्लेन बुनना है, बट आगे जब हम आएंगे तो हमें नेट बनानी होगी। लास्ट में हमें यहाँ पे दो फंदे मिल जाएंगे उल्टे, हम इन्हें बुन लेंगे। ऐसे हमें इसे करके लंबा करना है। पीछे वाला हम प्लेन बुनेंगे और आगे से हम इस तरह से नेट बनाते जाएंगे। तो चलिए मैं इसे थोड़ा लंबा कर लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे इसे इतना लंबा बुन दिया है। अगर आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पे देखिए ये, ये आपके सामने ही बुना था ये मैंने, ये एक यहाँ से आप नेट गिन सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और ये आठ। यहाँ पे मैंने टोटल आठ नेट बनाई हुई है। धारियाँ अगर आप देखेंगे, देखें एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, टोटल आठ धारियाँ हैं और सभी के बीच बीच में हमारा एक एक फंदा बढ़ता गया। अब हमें देखिए यहाँ पे अपना छोटा सर्कल बनाना है बीच में पहनाने के लिए, कमर के लिए कान्हा जी के। तो देखिए वो हम किस तरह से बनाएंगे। जब हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पे तो यहीं पे हम अपना फंदा बढ़ाएंगे। ये देखें ये इस तरह से हमने अपना यहाँ पे एक फंदा बढ़ा लिया, एक ही फंदे में मैंने दो फंदा बुन दिया है। अब हम इसे फ्रंट पे ले आएंगे और यहाँ सभी फंदों को हम इस तरह से उल्टा बुनते हुए आएंगे। ये देखें बीच से हमें फंदे घटाने हैं। किस तरह से घटाने हैं मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए ये है हमारी बीच वाली नेट, ये है बीच की नेट और हमें यहीं से ये तीन फंदे घटा देने हैं। ये तीन फंदे हम घटाएंगे और बाकी एक फंदा भी बच रहा है तो इसे मैं बुन लेती हूँ। ये देखिए ये हमारा बुन गया। अब यही हमें, ये देखिए ये एक फंदा हमारा घटा, ये हमारा दो फंदा घटा और ये लास्ट हमारा तीन फंदा भी घटा। इस फंदे को हम अपनी सिलाई में लेके ऐसे बुनते चले जाएंगे। अब देखिए ये सेंटर से हमारा तीन फंदा घट चुका है। अब इधर हम इस तरह से बुनेंगे और यहाँ लास्ट में हम आके एक फंदा बढ़ाएंगे। ये देखें ये इस तरह से यहाँ लास्ट में हमें एक फंदा ऐसे करके इंक्रीज कर देना है। ये हमारा एक फंदा बढ़ गया। ये देखें और फिर हम इसे टर्न करेंगे। अब देखिए ये हमारा दो भाग में डिवाइड हो जाएगा क्योंकि यहाँ से हमारा सर्कल बन रहा है। तो ये वाली उल्टी वाली सिलाई हमें प्लेन बुननी है। ये देखें ये इस तरह से हम कोई चेंज नहीं करेंगे, सिंपली हम इसे बुन देंगे। ये इस तरह से हमें बुन लेना है। ये देखें अब यहाँ पे हमें अपना दूसरा ऊन लगाना पड़ेगा उधर वाला बुनने के लिए। हम साथ ही साथ दोनों को बुनते चलेंगे। तो चलिए मैं ले आती हूँ दूसरा ऊन। अब देखिए मैंने यहाँ पे दूसरा ऊन भी ले लिया है। तो यहाँ से इस तरह से हम दूसरा ऊन लगा लेंगे। ये ऐसे करके हमें प्लेन बुनना है, कुछ भी घटाना बढ़ाना नहीं है। ये वाली सिलाई हम पूरी अपनी प्लेन बुन लेंगे। जो भी घटाना बढ़ाना होगा वो हम अपनी सीधी साइड से घटाएंगे और बढ़ाएंगे। ये देखें ये इस तरह से हमें बुन देना है ऐसे करके।
ऐसे हम करके इन सभी फंदों को बुन लेंगे उल्टा उल्टा। ये हमारा दो पार्ट में बुन रहा है, ये इस तरह से हमारा बुन गया। अब फिर हम सीधी साइड आ गए हैं। ये देखिए, ये है हमारी सीधी साइड। तो फिर हमें यहाँ पे फंदे बढ़ा लेने हैं। ये देखिए, ये इस तरह से हमने यहाँ पे फंदे को एक फंदा मैंने बढ़ा लेना है, एक ही में हम दो फंदा बुन लेंगे और फिर इसे फ्रंट पे लाएंगे और यहाँ से हम इस तरह से बुनेंगे। सभी फंदों को बुनते हुए हम यहाँ एंड में आएंगे। ये देखिए, अब यहाँ पे हमें क्या करना है, लास्ट से ये देखिए दो फंदे से हम एक फंदा कर लेंगे ताकि हमारा सर्कल पूरा बने। यहाँ पे ये इस तरह से मैंने दो फंदे से एक फंदा कर लिया। अब अपने इस ऊन को आगे करेंगे पीछे से और इधर भी हम दो फंदे से अपना एक फंदा कर लेंगे। ये देखें, ये इस तरह से हमने दो फंदे से एक फंदा कर लिया और इन सभी फंदों को हम इस तरह से बुनेंगे। ये हमारा यहाँ पे सर्कल बन रहा है। ये इस तरह से हमने बुना और लास्ट में एक फंदे से हम दो फंदा करेंगे। ये इस तरह से हमने लास्ट में इसे बुन दिया। अब फिर हम यहाँ से इसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद ये वाली सिलाई हमारी पूरी प्लेन रहेगी। ये देखिए, ये इस तरह से हमें यहाँ पे पूरा प्लेन बुन देना है, कुछ अपना घटाना बढ़ाना नहीं है। ये देखिए, इस तरह से हम पूरा प्लेन इसे उल्टा उल्टा बुन देंगे। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, बहुत आसानी से आप इसे बना लेंगे। इसे भी हम यहाँ से ऐसे फ्रंट पे लाएंगे और इधर से हम इन सभी फंदों को भी बुन देंगे उल्टा उल्टा। ये देखिए, ये इस तरह से, ये I think मैंने दो फंदा एक में बुन दिया, हमें सभी एक एक फंदों को ही बुनना था। ये देखिए, यहाँ एक एक फंदा ही हमें बुनना है। इस तरह से उल्टा उल्टा बुनेंगे, दो फंदा हमें नहीं बुनना है। पीछे वाली साइड हमारी एकदम प्लेन रहेगी। इस तरह से देखें, हमने यहाँ पे इसे बुन देना है। ये हमारी सिलाई इधर से भी कंप्लीट हो गई है, ये इस तरह से। ये देखिए, अब हम अपने इस सर्कल को, ये देखिए आधा सर्कल हमारा बन गया है। अब हम यहाँ से फंदे को बढ़ाएंगे यहाँ से, और इधर से अब हम फंदे को घटाएंगे। देखें किस तरह से हमें करना है। यहाँ से अब हम दो फंदा एक साथ बुनेंगे, इसीलिए मैंने कहीं पे स्किप नहीं किया है, सब कुछ मैं आपको एकदम क्लियर दिखा रही हूँ। ये देखें, यहाँ पे अब हम इस तरह से फंदे को अपने बढ़ाएंगे। जितने फंदे आपने यहाँ पे घटाए होंगे उतने ही फंदे आपको यहाँ पे बढ़ाने भी हैं। तो मैंने एक बार तीन फंदा घटाया था और एक बार मैंने एक एक फंदा घटाया था। तो देखिए यहाँ पे मैं एक फंदा अपना बढ़ा रही हूँ, ये हमारा एक फंदा बढ़ गया। टोटल पांच फंदे हमारे हुए हैं। इधर से मैंने एक फंदा बढ़ा लिया, अब इसे अपना फ्रंट पे लाएंगे और इधर से भी अपना एक फंदा बढ़ा लेंगे। ये देखें, ये इस तरह से हमने इधर भी एक फंदा इंक्रीज कर लिया है और इधर से आएंगे और अब हम यहाँ पे लास्ट में अपने फंदे को घटाएंगे जिससे हमारा शेप आए। ये इस तरह से बुनते हुए आना है और अब यहाँ पे दो फंदे हमें एक साथ बुन देने हैं, ये इस तरह से। अब देखिए पीछे वाली सिलाई हमारी प्लेन रहेगी, तो चलिए मैं इन सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन लेती हूँ, फिर नेक्स्ट सिलाई में आपको दिखाऊंगी कि क्या करना है। ये देखिए हमने उल्टी साइड से इसे बुन दिया है, अब फिर हमें इधर से इसे बुनना है। तो हमारा टोटल पांच फंदा घटा था, हमने अभी तक दो फंदा बढ़ाया है, तो अब देखिए हमें तीन फंदा और बढ़ाना है। तो हमारी अब दो पैटर्न में हो गया है, दो साइड में हो गया, तो हम यहाँ पे तीन फंदा नहीं बढ़ा सकते, या तो दो फंदा बढ़ा सकते हैं या चार फंदा बढ़ा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चार फंदा बढ़ाऊंगी, दो फंदा इधर और दो फंदा इधर। चलिए मैं आपको बताती हूँ किस तरह से बढ़ाना है। सबसे पहले तो आप जब स्टार्ट कर रहे हैं तो दो फंदा आप एक साथ बुन लें, जिससे हमारा इधर का शेप मेंटेन रहे। इस तरह से मैंने बुना और यहाँ पे अब हम इसे ऐसे करके बुनते हुए आएंगे और इधर आके हमें अपना दो फंदा बढ़ा लेना है। ये देखें, ये एक फंदे में मैंने इस तरह से पीछे करके एक फंदा एक्स्ट्रा किया, अभी भी मैं नहीं गिराऊंगी और यहीं से इसे ऐसे फ्रंट पे करके एक और एक्स्ट्रा कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा अब दो फंदा बढ़ चुका है और इसे भी हम यहाँ पे ऐसे फ्रंट पे ले आएंगे और इधर भी हम दो फंदा और एक्स्ट्रा कर लेंगे। देखिए एक फंदा तो हमें बुनना ही था, अब यहाँ से ऐसे बैक पे जाएंगे, एक फंदा हमने एक्स्ट्रा किया, फिर यहाँ से हम फ्रंट पे आएंगे और एक फंदा हमने और एक्स्ट्रा कर लिया इस तरह से। अब गिरा दिया। अब बचे हुए फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे और लास्ट में हम घटाएंगे अपने फंदों को। ये देखें, ये इस तरह से हमें बुनना है। लास्ट में ये दो फंदा हम इस तरह से एक साथ बुन देंगे। ये देखिए ये हो गया ऐसे करके। अब यहाँ पे बीच में हमें सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन देना है। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे ये एक सिलाई बुन दी। अब हमें यहाँ पे कोई भी फंदे बढ़ाने नहीं है, बीच में हमें कोई फंदा नहीं बढ़ाना है। अब हम सिर्फ साइड साइड से दो एक एक फंदा घटाते जाएंगे दोनों साइड से। अब देखिए ये इस इस तरफ से मैं जैसे बुन रही हूँ वैसे हमें बुनना है। ये मैंने दो फंदा एक साथ बुन लिया। फिर यहाँ देखिए सभी फंदों को हम ऐसे उल्टा उल्टा बुन देंगे। बीच में हमें कोई भी फंदे अपने घटाने नहीं है, अब सिर्फ किनारे से हम घटाएंगे। बीच का हमारा सर्कल बन गया है। ये इस तरह से हमने बुन दिया। यहाँ से अब हमें क्या करना है, इसे भी फ्रंट पे लेके आना है और यहाँ भी हम सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन देंगे। बस साइड से हमें एक फंदा घटा देना है। ये देखें, ये इस तरह से आप इकट्ठा भी देंगे तो आपको ज़्यादा आराम रहेगा, याद भी रहेगा आपको सब कुछ। इसीलिए मैंने यहाँ पे दो ऊन के गोले लगा लिए हैं और हम साथ साथ इसे बुनते चल रहे हैं। ये देखें, ये इस तरह से हमें, आप देखिए सिर्फ किनारे से मैंने फिर से दो फंदा एक साथ अपना बुन दिया। ये देखिए, अब फिर उल्टी साइड हमें उल्टा उल्टा बुन देना है और फिर आएंगे सीधी साइड तो किनारे से हमें घटा देना है। ऐसे ही करके हम इसे लंबा करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारा फंदा यहाँ से कम होता जाएगा और ये ऐसे पतला होता जाएगा।
ये देखिए मैंने यहाँ पे आपको दिखाने के बाद एक सिलाई अपनी प्लेन बुनी है उल्टी उल्टी, और दूसरी वाली सिलाई में मैंने फिर से इधर से एक एक फंदा घटा दिया है। अब यहाँ पे मेरी तीसरी सिलाई आई है। तो देखिए अब मैं यहाँ पे सभी फंदों को एक साथ बुनूंगी। ये इस तरह से हमें बुन देना है। मैं यहाँ पे अब इसको ज्वाइंट कर लूँगी क्योंकि बीच में हमारा हो गया अब जगह, हम यहाँ पे आसानी से अब पहना पाएंगे कान्हा जी को। तो पीछे वाली सिलाई हमें प्लेन बुननी होती है। तो इस तरह से सभी फंदे को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, ये ऐसे करके। और देखिए इधर वाला भी जो हमारा है ये ऊन को हम यहाँ से ऐसे आगे करेंगे, बट इस ऊन से हम बुनेंगे नहीं। ये देखें बस ऐसे आगे कर लेंगे और बुनाई हमारी इसी वाले ऊन से होगी, जिससे ये हमारा ज्वाइंट हो जाए। देखिए यहाँ पे हमने इस तरह से बुन दिया और यहाँ पे ये वाला जो ऊन है हमारा इसे हम इसमें इस तरह से फंसाते चलेंगे। पहले ही आप इसे कट कर लें, जिससे जब आप फंसाएं तो आपको पता चले। ये देखिए ये है हमारा ऊन, तो इसे हम यहाँ से ऐसे कट कर देते हैं। बस अब हम इसे यहाँ से फंसाते चलेंगे और फिर हमारा ये एक गोले में आ गया है। ये देखें ये इस तरह से मैंने बुना और यहाँ से ये जो ऊन आ रहा है इसे हम इसके बीच में ऐसे दबा देंगे। ऐसे कर लेने से ये हमारी बुनाई खुलती नहीं है और यहाँ पे फिनिशिंग भी आ जाती है, क्योंकि जब आप बहुत पास से कट करते हैं तो हमारी बुनाई खुलने लगती है, इसलिए हम इसे यहाँ पे ऐसे टक करते चलेंगे। ये देखें दो तीन जगह हमने फंसा दिया, बस ये हमने बुन लिया। अब यहाँ से ही हमें फिर से वही करना है, एक फंदा हम इधर से और एक फंदा हम इधर से घटाएंगे। तो दो फंदे हमने एक साथ बुन देने हैं। ये हमने देखिए बुन दिया। फिर यहाँ पे हमने अगले फंदे को उल्टा, और पूरी सिलाई हमारी उल्टी रहेगी। बस लास्ट में हमें फिर से वही करना है, दो फंदे हमें एक साथ बुन लेने हैं। ये इस तरह से हमारा आएगा। इसे भी हम साथ में ले लेते हैं। ये हमारा अब ज्वाइंट हो चुका है। ये देखें ये इस तरह से हमने बुन दिया। लास्ट में ये हमारा जो दो फंदा है इसे हम साथ में बुन लेंगे। ये हमने बुन दिया। अब देखिए पीछे से हम यहाँ पे अपना ये मरून वाला कलर लगाएंगे ऊपर से, जिसे देखने में अच्छा सा हमारा आ जाए शेप। ये देखिए ये इस तरह से हमें यहाँ पे लगा लेना है ये मरून वाला ऊन, और हम इसे बुनेंगे। देखें एक फंदा, दो फंदा, ये देखिए मैंने यहाँ पे दो फंदा बुना है और ये तीन, तीन फंदा हमने बुन लिया। अब बीच के सभी फंदे को हम येलो कलर से बुनेंगे इस तरह से, और इसे हम यहाँ से ऐसे लेते चलेंगे जिससे हम उधर वाले फंदे भी बुन सकें। देखिए इस तरह से दो फंदा आप बुने, दो फंदे के बाद इसे ऐसे इसमें दबा लें। फिर यहाँ से दो फंदा बुने, दो फंदे के बाद इसे हम यहाँ से ऐसे दबा लेंगे इसमें। फिर देखिए यहाँ पे हमने दो फंदा बुना और फिर हम इसे यहाँ से ऐसे दबा लेंगे। यहाँ के आप फंदों को ऐसे फैलाते हुए फिर इसे दबा सकते हैं। अब देखिए लास्ट में यहाँ पे तीन फंदा बचा है, तो ये तीन फंदे हम इससे बुन देंगे। देखें एक, दो और ये तीन।
हमने यहाँ पे तीन फंदा इस कलर से बुन दिया। और फिर से हमें यहाँ से फंदे को घटाना है। तो ये देखें, ये हमने यहाँ पे दो फंदा एक साथ बुन लिया और ये हमने अगला फंदा इस तरह से बुन दिया और फिर यहाँ पे दो फंदा हम और एक्स्ट्रा बुन लेंगे इस कलर से। ये हमें यहाँ क्या करना है, इस तरह से हम इसे यहाँ से ऐसे बैक पे ले जाएंगे और बैक पे ले जाने के बाद ये वाले ऊन को हम ऐसे फ्रंट पे ले आएंगे और फ्रंट पे ले आने के बाद हम इस तरह से बुनेंगे। देखिए ये हम उल्टा उल्टा बुनेंगे, साइड से बस हमें दो फंदे छोड़ देने हैं क्योंकि इधर भी हमने दो फंदा अपना बढ़ाया हुआ है, तो यहाँ पे भी हम दो फंदा हम अपना बढ़ा लेंगे। ये देखिए मरून कलर से मैंने बुन दिया और फिर यहाँ पे हम इस तरह से एक फंदा बुनेंगे और लास्ट वाले एक फंदे को हम ऐसे एक साथ बुन देंगे। ये देखिए हमने बुन दिया। अब बीच में हमारे चार फंदे बचे हुए हैं, तो हम इन फंदों को भी बुनेंगे। ये देखें इस तरह से हमें पीछे वाली सिलाई अपनी पूरी प्लेन बुननी है और पूरा हम इस बार इसे मरून कर लेंगे। ये इस तरह से सभी फंदों को हमें बुन लेना है और ये देखें यहाँ से हमें इसे आगे कर लेना था, नहीं तो ये हमारा उसी साइड रह जाएगा येलो वाला ऊन। यहाँ से ये येलो वाला ऊन इस साइड से हम ऐसे पीछे कर लेंगे और अब हम यहाँ पे बुन देंगे। अब हमें येलो वाले ऊन का काम नहीं है तो आप इसे कट कर सकते हैं। थोड़ा सा लंबा करके हम इसे कट कर लेंगे और इसे भी हम यहाँ पे ऐसे करके फंसा देंगे। ये इस तरह से हमारा सभी फंदे अब हमारे मरून कलर के हो जाएंगे। ये देखें इसे बीच बीच में टक करते जाएं इस तरह से। ये देखिए ये हो गया, बस ये हमारा हो गया है। अब हमें यहाँ पे फिर से अपना दो फंदा इधर से घटाना है, दो फंदा इधर से, और पीछे वाला अपना प्लेन बुन लेना है। ये देखिए ये दो फंदा इस तरह से घटा देंगे, एक साथ हमने बुन दिया, एक फंदा हमारा घट गया। अब फिर बीच के फंदों को हमें प्लेन बुनना है। अब ये हमारा एक कलर से हो गया है तो इससे अब हम लास्ट तक बुनेंगे जब तक कि हमारा एकदम फंदा कम होके एक या दो फंदा ना हो जाए। एक फंदा नहीं होगा, दो फंदा होगा। ये देखें इस तरह से घटा दिया हमने। पीछे से हम प्लेन बुनेंगे। चलिए मैं इसे लंबा करती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। अब देखिए यहाँ पे हमारे पास दो फंदा बचा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, इन दो फंदे को ऐसे एक साथ बुन देंगे। ये इस तरह से हमने एक साथ बुन दिया। यहाँ पे अब हम इसे ऐसे थोड़ा सा लंबा करेंगे। लंबा करने के बाद इसके बीच से हम ऐसे ऊन को निकालेंगे। ये हमारी नॉट आ गई। यहाँ से हमने इसे कट कर दिया। कट करने के बाद हमने इसे खींच लिया। ये देखिए ये इस तरह से हमारी ड्रेस बन के रेडी है। यहाँ से ये इतनी बड़ी है हमारी कमर, ये देखिए पहनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी, एकदम छोटे साइज के हमारे कान्हा जी, तो इस तरह से हम इन्हें पहना पाएंगे। अब हमें यहाँ पे चोली बनानी है, तो चलिए वो देख लेते हैं कि हम कैसे बनाएंगे। अब देखिए चोली के लिए मैंने यहाँ पे अट्ठारह फंदा डाल के यहाँ पे तीन सिलाइयाँ बुनी है। चौथी सिलाई में मैं इसे घटा दूंगी क्योंकि हमें बहुत चौड़ा नहीं चाहिए, हमारे कान्हा जी बहुत ही छोटे साइज़ के हैं। ये देखें, इस तरह से दो फंदा हम एक में बुनेंगे, फिर से इस फंदे को इस सिलाई में करके दो फंदा हमने एक में बुन लिया। ये देखें, इस तरह से यहाँ पे हमें सभी फंदों को उतार देना है। इसकी फिटिंग बहुत अच्छी आती है, एकदम प्लेन और सिंपल सीधी सी चोली है, फिर भी आप देखेंगे कितने अच्छे से ये कान्हा जी को फिट हो जाएगी। ये देखें, ये इस तरह से हम घटाएंगे और सभी फंदों को घटाने के बाद लास्ट में हम नॉट लगा के कट कर देंगे। चलिए मैं कर लेती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए, ये हमारी चोली कंप्लीट हो गई है। ये किस तरह से आएगी कान्हा जी को, ये देखिए, ये यहाँ से ऐसे करके आएगी, ये इधर से, फिर ये फ्रंट साइड से ऐसे करके, ये देखिए पीछे से भी इस तरह से कवर और फ्रंट साइड से भी ऐसे कवर, बहुत अच्छे से फिट आ जाती है। अब हमें यहाँ पे डोरी बनानी है, तो डोरी किस तरह से बनाएंगे, ये देखें यहाँ पे हमें इस तरह से एक लूप बनानी है। ये मैंने बनाई। अब हम अपने इस लूप को ऐसे थोड़ा बड़ा करेंगे, बड़ा करने के बाद इसमें दो उंगली डालेंगे और इसे ऐसे खींच लेंगे। ये देखें, खींचने के बाद हमें इसमें फिर से अपनी दो उंगली डालनी है। यहाँ पे इसे इस तरह से करके हम बनाएंगे। ये देखें, ये ऐसे करके हमने इसे बुन देना है, ये इस तरह से। ऐसे हमें लंबी सी डोरी बना लेनी है। ये देखिए काफ़ी लंबी सी बन जाएगी। तो मैंने यहाँ पे पहले से बना के रखी है। ये देखिए, इसे आप कहीं से भी यहाँ पे फंसा सकते हैं। ये देखिए, मैं इसे यहाँ पीछे से लगा ले रही हूँ। ये इस तरह से यहाँ से लगा दूंगी इसमें, तो हमें बांधने में आसानी रहेगी। ये यहाँ से ये क्रोशिया हुक की हेल्प से, आप चाहें तो इसे सुई से भी डाल सकते हैं। ये मैंने हुक की हेल्प से इसे खींच लिया है। ये देखिए, यहाँ से हमारी डोरी पड़ गई है। अब ये चोली लगे हाथ हम कान्हा जी को पहना भी देते हैं। और इसके पहले मैं आपको अगर नाप के दिखाऊं तो ये देखें, ये हमारे डेढ़ इंच के कान्हा जी हैं। ये देखिए, डेढ़ इंच से बहुत हल्के से बड़े हैं, तो बहुत छोटे साइज के हैं कान्हा जी। तो हम इन्हें इनकी ये ड्रेस पहना देते हैं। यहाँ से ये इस तरह से आएगी और उसके बाद हम इसे डोरी की हेल्प से बांधेंगे। ये यहाँ से हम बांध देंगे डोरी की हेल्प से। ये देखिए, ये इस तरह से ये इनकी ड्रेस पे से ऐसे डोरी को ले आएंगे और फिर एक बार और यहाँ से, इसीलिए मैंने थोड़ी सी लंबी डोरी बनाई है जिससे मुझे बांधने में कोई प्रॉब्लम ना हो। और हम इसे यहाँ पे बांध लेंगे। ये हमने बांध दिया। ये देखिए, इस तरह से इन्हें फिट आ गई है। और ये जो हमारी ड्रेस है इसमें भी हमें ऐसे ही बना के ये पूरे राउंड पे डोरी डाल लेनी है। चलिए डाल लेती हूँ। और यहाँ पे थोड़े से हम नग वगैरह स्टोन लगा देंगे जिसे देख के अच्छी लगे। चलिए लगा लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी आपको।
ये देखिए हमारी ड्रेस यहाँ पे कंप्लीट हो गई है, बहुत ही खूबसूरत लग रही है। और यहाँ पे हमने इसे इस तरह से थोड़ा सा नग वगैरह लगा के डेकोरेट कर दिया है और कान्हा जी को पहना भी दिया है। पहनाना मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है, अगर आपने स्किप कर दिया है वीडियो तो आप जाके देख सकते हैं। तो आशा करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। और मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।